दोस्तों, आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं Matsya Kaand web series को, जिसकी डिमांड आप काफी टाइम से कर रहे थे। यह वेब सीरीज मिस्ट्री और सस्पेंस से भरी पड़ी है, जो कि आपको जरूर पसंद आएगी, इसलिए वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए। अब चलिए कहानी शुरू करते हैं। दोस्तों, कहानी की शुरुआत में 1998 सेंट्रल जेल न्यू दिल्ली का सीन दिखाते हैं, जहां पर हम मत्स्य नाम के एक आदमी को देखते हैं जिसे पुलिस ने बुरी तरह से मारा हुआ था। थोड़े समय बाद मत्स्य अपनी माँ को फोन करता है। तब मत्स्य की माँ बोलती है कि तूने सब कुछ बर्बाद कर दिया। तभी एक आदमी मत्स्य की माँ से फोन लेकर कहता है कि अगर वह उसकी माँ को जिंदा देखना चाहता है तो दोबारा उसको कॉल नहीं आनी चाहिए। यह सुनते ही मत्स्य निराश होकर जेल के ग्राउंड पर जाता है, जहां मत्स्य देखता है कि आनंद पंडित नाम का एक आदमी पेड़ के नीचे बैठा है और वो सभी कैदियों को महाभारत का ज्ञान दे रहा है। लेकिन आनंद पंडित की नजर हमेशा मत्स्य पर ही रहती है, क्योंकि उन्हें पता था कि मत्स्य जेल से भागने का प्लान कर रहा है। मत्स्य अब जेल की चीजों को ऑब्जर्व करता है और जेल के सबसे स्ट्रिक्ट जेलर का रूटीन भी अच्छे से समझ लेता है। फिर एक दिन मत्स्य प्लान करके जेलर को बेहोश करता है और जेलर की वर्दी पहनकर बाहर की तरफ निकल जाता है, जहां उसे गाड़ी चलाकर जेल से भागना था। पर मत्स्य को तो गाड़ी चलानी आती ही नहीं थी। मत्स्य जैसे ही गाड़ी चलाता है वह गाड़ी बाहर ठोक देता है और पुलिस वाले मत्स्य को पकड़ लेते हैं, जहां उसकी जमकर कुटाई होती है और वापस उसे जेल में डाल दिया जाता है। अब मत्स्य समझ तो गया था कि जेल से भागना आसान काम नहीं है। उसके बाद पंडित आनंद मत्स्य से मिलते हैं और बोलते हैं कि वह मत्स्य की जेल से भागने में मदद करने को तैयार हैं, पर मत्स्य को भी पंडित जी की मदद करनी होगी। जैसा जैसा पंडित जी बोलेंगे मत्स्य को भी वैसा ही करना पड़ेगा। फिर पंडित जी मत्स्य को जेल के बाहर जाने से पहले कुछ ट्रेनिंग देते हैं ताकि मत्स्य बाहर जाकर उनका काम कर सके। पंडित जी मत्स्य को बताते हैं कि उसे कॉनमैन बनना होगा, मतलब उसे अपना भेष और पहचान बदल कर सारा काम करना होगा, जिससे उसे कोई पकड़ ना पाए। पंडित जी अब मत्स्य को एक सीए से मिलवाते हैं जो कि किसी फ्रॉड के कारण जेल के अंदर आया था। वह मत्स्य को अकाउंटिंग की सारी इंफॉर्मेशन सिखा देता है जिससे वो आगे झोल कर पाए। वहीं मत्स्य अब जेल के अंदर एक कैदी से मिलता है जिसको पूरा भेष बदलना आता था। मत्स्य उससे भी भेष बदलने का तरीका सीख लेता है। ऐसे ही कुछ दिनों के बाद मत्स्य जेल में ही अच्छी तरह से ट्रेन हो जाता है। अब मत्स्य के जेल से बाहर भागने से पहले पंडित जी मत्स्य को बताते हैं कि वह मेरठ के रहने वाले हैं और क्रिकेट बैटिंग करके पंडित जी ने खूब सारा पैसा छापा था। फिर पंडित जी ने अपने गांव के एक सूरी नाम के आदमी को उनका सारा काम सिखाया, पर बाद में सूरी ने ही पंडित जी को धोखा दे दिया और पंडित जी की वाइफ को मारकर सूरी ने सारा ब्लेम पंडित जी पर डाल दिया। इसके बाद पंडित जी जेल आ गए और सूरी ने पंडित जी का सारा पैसा हड़प लिया। इसी कारण से पंडित जी चाहते हैं कि मत्स्य सबसे पहले सूरी से उनका बदला ले। पंडित जी फिर बोलते हैं कि वह चाहते तो सूरी को मार सकते थे, लेकिन पंडित जी सूरी को मारकर उसे इतनी आसान मौत नहीं देना चाहते थे। वह चाहते हैं कि मत्स्य सूरी का सारा पैसा और पावर छीन ले और उसे बर्बाद कर दे। यह सुनकर मत्स्य पंडित जी का बदला लेने की ठान लेता है। अब मत्स्य को जेल से बाहर निकलना तो था, पर मत्स्य के जेल से भागने से पहले ही पंडित जी को जेल से रिहा कर दिया जाता है। अब पंडित जी के बाहर आते ही इधर मत्स्य बीमार होने का नाटक करता है, जिसके बाद उसे हॉस्पिटल में भर्ती कर दिया जाता है। तब वहाँ पर पंडित जी मत्स्य से मिलने आते हैं और उसे अपने कपड़े पहनाकर वहाँ से भगा देते हैं। जैसे मत्स्य वहाँ से जाता है, पंडित जी हॉस्पिटल के कमरे में आग लगा देते हैं, जिस कारण पंडित जी खुद को ही मार लेते हैं और सब लोगों को लगता है कि मत्स्य इसमें मर चुका है। इधर मत्स्य पंडित जी के कहे अनुसार एक आदमी के पास जाकर उससे पैसा ले लेता है और अपना हुलिया एकदम से बदल लेता है और फिर मत्स्य मेरठ के लिए निकलता है ताकि वह सूरी से बदला ले सके। अब मेरठ में मत्स्य अपना हुलिया बदल कर सूरी और उसके आदमियों पर नजर रखता है ताकि उसे उसके बारे में सब कुछ पता चल जाए कि वो कहाँ पैसा लगाता है और कहाँ उड़ाता है। ऐसा करते करते कुछ दिन बीत जाते हैं और मत्स्य ने भी अपना पूरा प्लान तैयार कर लिया था। मत्स्य अब राजू नाम के एक लड़के के पास जाता है जो कि केबल सर्विस लोगों को दिया करता है। मत्स्य राजू को पैसों का लालच देकर उसे अपनी तरफ कर लेता है। दरअसल राजू के ऊपर बारह लाख का कर्जा था, इसलिए वह मत्स्य के साथ काम करने के लिए मान जाता है। मत्स्य अब अपना गेटअप चेंज करके एक काफी अमीर बिजनेसमैन बनकर सूरी के पास जाता है और बैटिंग में पांच लाख हार कर भी स्माइल देता है। इसे देखकर सूरी मत्स्य से मिलता है क्योंकि सूरी को समझ आता है कि ये तो जरूर मालदार पार्टी है। सूरी अब मत्स्य को और भी बैटिंग करने के लिए कहता है, पर मत्स्य बोलता है कि वह हमेशा करोड़ों में बैटिंग करता है, इसलिए उसे यहाँ पर ज्यादा मजा नहीं आ रहा है। सूर्य मत्स्य को बोलता है कि यहाँ पर एक करोड़ से लेकर दस करोड़ तक की बैटिंग चलती है, पर मत्स्य बोलता है कि वह पैसे सिर्फ कैश में देता है। यह सुनकर सूरी सोच में पड़ जाता है और मत्स्य सूरी के जवाब का ही वेट करता है क्योंकि मत्स्य का आगे का प्लान सूरी के जवाब पर ही निर्भर था। मत्स्य सूरी के सामने ऐसा दिखाता है कि उसके क्रिकेट के अंदर काफी सारे स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है। इसे सुनकर सूरी मत्स्य से इम्प्रेस होकर उसके साथ कैश में बैटिंग करने के लिए मान जाता है। फिर सूरी मत्स्य को एक बहुत बड़ी बैटिंग के लिए इन्वाइट कर देता है। मत्स्य अब अगले दिन उर्वशी नाम की लड़की के साथ आता है। उर्वशी दिखने में काफी खूबसूरत और हॉट थी, जिसे देखकर सूरी तो उस पर फिदा ही हो जाता है। मत्स्य अब सूरी को बताता है कि उर्वशी उसकी गर्लफ्रेंड होने के साथ साथ लेडी लक भी है, इसलिए जब भी मत्स्य बैटिंग करेगा तो उर्वशी उसके साथ ही होगी। और सूरी उर्वशी को देखकर इतना ज्यादा आकर्षित हो गया था कि वह सिर्फ उसके बारे में ही सोच रहा था। अब हमें उर्वशी के बारे में बताते हैं जो कि एक बहुत ही शानदार मैजिशियन है और वह जादू दिखाने के साथ साथ चोरी भी किया करती है। एक दिन मत्स्य ने जब उर्वशी को देखा तो उसे उसके हाथ की सफाई काफी अच्छी लगी, तो मत्स्य ने उर्वशी को अपने प्लान में शामिल कर लिया। अब हम इंडिया और पाकिस्तान के मैच में बैटिंग करते हुए देखते हैं और मत्स्य भी अब बैटिंग करना शुरू करता है और जीतने लगता है। यह देखकर सूरी को भी कंफर्म हो जाता है कि मत्स्य की जरूर क्रिकेट में कुछ सेटिंग है और सूरी का प्लान ये था कि मत्स्य जो जो कहेगा मैं भी उस पर ही पैसा लगाकर दूसरी जगह से दुगना पैसा कमा लूंगा। जिसके बाद सूरी दूसरी जगह मत्स्य की दुगनी अमाउंट पर बैटिंग करता है। मत्स्य बैटिंग में जीत रहा होता है और सूरी को भी ऐसा लग रहा था कि वह भी डबल जीत रहा है। असलियत में मत्स्य ने राजू की मदद से टीवी पर पुराने वाला मैच ही चलाया था और उन्होंने बड़ी चालाकी से रेडियो को भी बंद करवा दिया था, जिससे सूरी को असलियत का पता नहीं चल पाया। सूरी देखता है कि मत्स्य तो जीत गया है, इसलिए वो जीत के सारे पैसे मत्स्य को दे देता है। और इधर बैटिंग के दौरान उर्वशी ने भी सूरी की सारी तिजोरियों को खाली कर दिया था। अब मत्स्य सारे पैसे लेने के बाद राजू और उर्वशी के साथ मेरठ से फटाफट चला जाता है और सूरी काफी खुश था क्योंकि उसे लग रहा था कि वह बैटिंग में दुगने पैसे जीता होगा। पर जैसे सूरी पैसे मांगने के लिए फोन करता है तब उसे सच का पता चलता है कि असलियत में वह सारे पैसे हार चुका है। सूरी समझ जाता है कि वह जो मैच देख रहा था वह एक पुराना मैच था और सूरी का अब सारा पैसा बैटिंग में जा चुका था। तब गुस्से में आकर सूरी एसपी तेजराज को फोन करके मिलने के लिए बुलाता है और उन्हें सारी स्टोरी बताता है कि उसके साथ क्या हुआ। एसपी और उसका साथी विनोद जब मत्स्य के रूम में जाते हैं तब उन्हें पता चलता है कि वहाँ पर तीन लोग थे और एसपी तेजराज को तो पता चल ही गया था कि केबल पर पुरानी मैच चलाई गई थी और पुराना मैच चलाने वाला आदमी राजू था। जिसके बाद एसपी तेजराज राजू का फोटो लेते हैं और मत्स्य और उर्वशी का भी स्केच बनवा लेते हैं और तीनों को ही ढूंढने के लिए कह देते हैं। अब हम मत्स्य, उर्वशी और राजू को देखते हैं जिनके पास अब खूब सारा पैसा आ गया था। मत्स्य अब राजू और उर्वशी से पूछता है कि तुम अब क्या करोगे। तब राजू बोलता है कि वह तो अपने गांव चला जाएगा और उर्वशी बोलती है कि वह एक अच्छा लड़का देखकर उसके साथ सेटल हो जाएगी। फिर उर्वशी मत्स्य और राजू को एक मैजिक दिखाने को बोलकर आग में कुछ डालती है जिसके कारण वो दोनों बेहोश हो जाते हैं। अगले दिन जब मत्स्य और राजू उठते हैं तो देखते हैं कि उनके सारे पैसे ही गायब हो चुके हैं, मतलब कि उर्वशी उनके साथ ही बहुत बड़ा गेम खेल गई। अगले सीन में हम उर्वशी को देखते हैं जो उनके सारे पैसे लेकर भाग गई थी। अब वह एक फाइव स्टार होटल में रुकती है जहाँ पर वह सारी पेमेंट कैश में करती है। इधर हम मत्स्य और राजू को देखते हैं और राजू काफी नर्वस था क्योंकि उनके सारे पैसे तो चले ही गए थे, यानी सारी मेहनत बर्बाद। लेकिन मत्स्य राजू पर हंसकर कहता है कि वह सारे पैसे ही नकली थे क्योंकि मत्स्य पहले से ही समझ गया था कि उर्वशी उनको धोखा देने वाली है, इसलिए मत्स्य ने वहाँ पर नकली पैसे रख दिए थे। यह सुनकर राजू काफी खुश होता है और मत्स्य राजू को उर्वशी का हिस्सा भी दे देता है। राजू कहता है यार अब मुझे उर्वशी पर तरस आ रहा है, उस बेचारी को तो अब तक पुलिस ने पकड़ लिया होगा। इसलिए राजू मत्स्य को उर्वशी को बचाने के लिए कहता है, पर मत्स्य राजू को कहता है कि अगर तुम्हें उर्वशी को बचाना ही है तो तुम खुद जाओ, वह उसकी इसमें कोई मदद नहीं करेगा। तब राजू उर्वशी को ढूंढते हुए होटल में पहुंचता है, जहां राजू को पता चलता है कि उर्वशी को तो पुलिस ले गई। जिसके बाद राजू पुलिस स्टेशन में जाकर सारे पैसे जमा करवाकर उर्वशी को छुड़ा लेता है। तब उर्वशी राजू से कार में बोलती है कि मत्स्य ने उन्हें काफी कम पैसे दिए हैं, जबकि रिस्क सबने बराबर लिया था, इसलिए वह पैसे लेकर भागी थी। और बातों बातों में उर्वशी राजू को खूब भड़काती है और मत्स्य से किसी भी हाल में पैसे लेने के लिए कहती है। फिर उर्वशी कहती है कि मैं जानती हूँ कि मत्स्य कौन से होटल में रुका है, क्योंकि उर्वशी ने मत्स्य के होटल की रूम की बुकिंग को देख लिया था। अब उर्वशी और राजू मत्स्य के होटल में पहुंच जाते हैं और इधर मत्स्य अपने रूम में बैठकर न्यूज देख रहा था, जहां पर उन्हीं की न्यूज चल रही होती है कि तीन लोग सूरी का सारा पैसा लेकर भाग गए हैं। न्यूज में मत्स्य, राजू और उर्वशी के स्केच भी आ रहे थे। इसे देखकर मत्स्य वहां से फटाफट भागने की सोचता है। तभी रूम में उर्वशी और राजू पहुंच जाते हैं और मत्स्य को बांधकर उससे पैसे मांगने लगते हैं। मत्स्य उन दोनों को समझाता है कि उन्हें अभी वहां से फटाफट भागना होगा, नहीं तो पुलिस वहां पर कभी भी आती होगी। और यहाँ नीचे तो होटल मैनेजर ने भी वह न्यूज देख ली थी, तो उसने पुलिस को पहले इन्फॉर्म कर दिया था। जिसके बाद एसपी तेजराज अपनी टीम के साथ होटल में आता है और फिर जैसे ही तेजराज मत्स्य के रूम में पहुंचता है वहां पर कोई नहीं था, क्योंकि राजू ने तेजराज को वहां पर आते हुए देख लिया था।
तो वह खिड़की के बाहर छुप गए थे। अब फिर से मत्स्य अपना गेटअप चेंज करके वहां से भागने की कोशिश करता है और तीनों होटल से किसी तरह से बाहर निकल जाते हैं, पर तेजराज उन्हें वहां से भागते हुए देख लेता है और उनका पीछा करता है। ये तीनों भी वहां से भागने लगते हैं। तब तेजराज की गोली राजू को लग जाती है। मत्स्य और उर्वशी राजू को हॉस्पिटल नहीं ले जा सकते थे क्योंकि पुलिस ने चारों तरफ नाकाबंदी कर दी थी। तब उर्वशी एक जगह बताती है जहां पर तेजराज कभी नहीं आ सकता और वह था उर्वशी का ऑर्फनेज। वह तीनों ऑर्फनेज जाकर राजू का ट्रीटमेंट करना शुरू करते हैं। तब हमें पता चलता है कि उर्वशी एक अनाथ है और उसका पालन पोषण ऑर्फनेज में ही हुआ है। इधर तेजराज अपनी हार को ही एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा था कि मत्स्य, उर्वशी और राजू उसके हाथ से कैसे निकल गए। अब सूरी तेजराज के पास आकर उसको काफी भला बुरा कहता है और हमें पता चलता है कि तेजराज की वाइफ उसे छोड़कर किसी और के साथ भाग गई थी और इसी का सूरी तेजराज को ताना मार रहा था। यह सुनकर तेजराज काफी गुस्सा होता है और एक ही झटके में सूरी को जान से मारकर उसकी लाश हाईवे पर फेंक देता है और ये खबर भी फैलवा देता है कि उन तीनों ने ही सूरी को मारा है। मत्स्य जैसे ये न्यूज देखता है तो समझ जाता है कि ये सारा काम तेजराज कर रहा है, जिसके बाद मत्स्य तेजराज को फोन करके चैलेंज करता है कि 24 घंटे में वह वहां से निकल जाएगा और अगर तेजराज में दम है तो उसे पकड़ ले। फिर तेजराज भी मत्स्य का ये चैलेंज एक्सेप्ट कर लेता है। अब मत्स्य मेरठ से जाने की प्लानिंग करता है क्योंकि अगर वह ऑर्फनेज में रहेंगे तो वहां पर बच्चों को भी खतरा हो सकता है, इसलिए अब मत्स्य को राजस्थान जाना था क्योंकि उसका अगला टारगेट वहीं पर था। तब मत्स्य को पता चलता है कि वहां के हाईवे से एक मंत्री की गाड़ियां जाने वाली हैं, इसलिए मत्स्य अपना गेटअप चेंज करके एम्बुलेंस का ड्राइवर बन जाता है जो कि मंत्री के ही साथ था, तो मत्स्य को वहां से निकलने में कोई दिक्कत नहीं होगी। मत्स्य सबसे पहले असली एम्बुलेंस की गाड़ी को पंचर करके दूसरी एम्बुलेंस को नेता के साथ लगा लेता है, जिसमें राजू और उर्वशी उसी के साथ थे। तभी मत्स्य को आगे नाके पर तेजराज खड़ा मिलता है जो कि नेताजी से परमिशन लेकर सारी गाड़ियां चेक करता है और जैसे ही तेजराज एम्बुलेंस को चेक करने वाला होता है तब मंत्री जी का पीए वहां आकर तेजराज को धमकाता है कि वह ऐसे कैसे मंत्री जी की गाड़ियां चेक कर सकता है। तब एसपी तेजराज को वहां से पीछे हटना पड़ता है और मत्स्य मंत्री जी के साथ वहां से राजस्थान के लिए निकल जाता है। थोड़ी देर बाद अब असली एम्बुलेंस वाला आकर तेजराज को बताता है कि उसकी गाड़ी पंचर हो गई थी। तब एसपी तेजराज समझ जाता है कि मत्स्य उसके हाथ से निकल गया, पर तेजराज मत्स्य को इतनी आसानी से नहीं छोड़ने वाला था, इसलिए तेजराज मत्स्य की छोटी छोटी डिटेल निकलवाने लगता है। इधर मत्स्य राजस्थान में पहुंचकर काफी इमोशनल हो जाता है। यह देखकर उर्वशी और राजू उससे पूछते हैं कि आखिर तुम इमोशनल क्यों हो रहे हो। तब मत्स्य बताना शुरू करता है और हमें पास्ट का सीन दिखाते हैं कि मत्स्य राजस्थान में ही पैदा हुआ था और वह अपनी मम्मी के साथ काफी खुश रहता था। मत्स्य के पापा आर्मी में थे। एक दिन खबर आई कि उसके पापा देश के लिए शहीद हो गए हैं और सरकार ने मत्स्य के परिवार को उनकी मदद करने के लिए एक पेट्रोल पंप दिया था। लेकिन गांव वालों को लगा कि मत्स्य की मां परिवार को अकेले नहीं संभाल पाएगी, तो गांव वालों ने मत्स्य की मां की शादी उसके चाचा से करवा दी। लेकिन मत्स्य को पता था कि उसके चाचा एक अच्छे इंसान नहीं है, इसलिए मत्स्य अपनी माँ से काफी गुस्सा हो गया था। पर मत्स्य की माँ उसे समझाती है कि वह उसके परिवार को अकेले नहीं संभाल सकती। उसने अपने परिवार के भले के लिए उसके चाचा से शादी की है। अब मत्स्य स्कूल जाता है और हमें पता चलता है कि मत्स्य काफी होशियार लड़का है जिसका दिमाग काफी तेज चलता है। और जैसे ही मत्स्य घर पहुंचता है तो उसे पता चलता है कि उसके चाचा ने पेट्रोल पंप बड़ी चालाकी से अपने नाम करवा लिया है। ये देखकर मत्स्य को काफी गुस्सा आता है, मगर मत्स्य की माँ उसे चुपचाप रहने के लिए कहती है। अब मत्स्य के चाचा नाटक करते हैं कि उनके पास पैसे बिल्कुल भी नहीं है। तब मत्स्य की माँ उन्हें उन्हें मिली पेंशन के पैसे भी देने लगती है। और एक दिन जब मत्स्य अपनी माँ के साथ पेंशन के पैसे लेने जाता है तो मत्स्य की माँ को काफी गलत तरीके से वहाँ का अकाउंटेंट छू रहा था। ये देखकर मत्स्य को काफी गुस्सा आता है, पर उसकी माँ मत्स्य को शांत करा देती है और कहती है कि तू अपना तेज दिमाग सही जगह पर लगा, क्योंकि अगर ऐसा ही चलता रहा तो वह मत्स्य से कभी बात नहीं करेंगी। इसके बाद मत्स्य गुस्सा करना कम कर देता है और उस पोस्ट ऑफिस में पियोन का काम करने लगता है, जहाँ से उसकी माँ को पेंशन मिलती थी। माँ मत्स्य की नजर झांझर पर थी, जो कि हर औरत के साथ ही गलत तरीके से व्यवहार करता था। मत्स्य अब काफी टाइम तक वहाँ काम करता है और झांझर की सारी बातें ऑब्जर्व कर लेता है और फिर मत्स्य वहाँ से कुछ पैसे चुपके से निकालने लगता है। और मत्स्य ने पोस्ट ऑफिस में भी सबका दिल जीत लिया था, क्योंकि वो हिसाब किताब में काफी पक्का था। इसी वजह से किसी को भी मत्स्य पर शक नहीं होता और मत्स्य सही तरीके से पैसे की हेराफेरी करता था। मत्स्य की बेहतरीन प्लानिंग के कारण ही अकाउंटेंट को भी अकाउंट में कोई गड़बड़ नहीं मिलती थी। इधर मत्स्य का चाचा पेट्रोल पंप मिलने के बाद मत्स्य की माँ पर घरेलू हिंसा करने लगा था। मत्स्य चाहता है कि वह उसके चाचा को मार दे, पर मत्स्य की माँ मत्स्य को कसम देकर चुप रहने के लिए कहती है। अब ऐसे ही काफी टाइम बीत जाता है और मत्स्य काफी बड़ा हो जाता है। मत्स्य ने ऑफिस में ज्यादा पैसों की हेराफेरी करना भी चालू कर दिया था, मगर थोड़े टाइम बाद अब पोस्ट ऑफिस में कंप्यूटर आ जाते हैं तो सारा हिसाब किताब अब कंप्यूटर में ही होने वाला था, यानी कि मत्स्य का फ्रॉड करना अब काफी मुश्किल हो गया था। एक दिन वहाँ पर कुछ लोग आकर कहते हैं कि उनके अकाउंट में पैसे कम हो रहे हैं। जैसे ही वह सब अकाउंट देखते हैं तो उनके सर को अकाउंट में गड़बड़ मिलती है और सबको यही लगता है कि ये फ्रॉड झांझर ने किया है, क्योंकि झांझर काफी हरामी आदमी था और वही सबके अकाउंट संभालता था। वह हर औरत को भी छेड़ता था, इसलिए पुलिस आकर झांझर को पकड़ लेती है और झांझर समझ जाता है कि ये सारा काम मत्स्य का ही करा धरा है। ऐसा करके मत्स्य ने बड़ी चालाकी से अपनी माँ का बदला झांझर से ले लिया था। उसके बाद मत्स्य का दोस्त मत्स्य को बताता है कि उसके चाचा ने उसकी माँ को बहुत ही बुरी तरह से पीटा है और मत्स्य की माँ हॉस्पिटल में भर्ती है। तब वहाँ डॉक्टर मत्स्य को बताते हैं कि उसकी माँ की हालत काफी क्रिटिकल है। मत्स्य ये बात सुनकर इतना गुस्सा होता है कि वह चाचा के पेट्रोल पंप में जाकर आग लगा देता है, जिसके बाद मत्स्य के चाचा उसे खूब मारकर जेल भेज देते हैं। थोड़े समय में मत्स्य जेल से बाहर तो आ जाता है, पर उसे ये नहीं पता था कि उसकी माँ कहाँ पर है। मत्स्य की स्टोरी सुनकर उर्वशी और राजू दोनों काफी इमोशनल हो जाते हैं और वो दोनों डिसाइड करते हैं कि जब तक मत्स्य की माँ उसको नहीं मिल जाती वे उसका साथ नहीं छोड़ेंगे। और ये सुनकर मत्स्य खुश होता है कि चलो उसके दो पक्के साथी तो बने। अब मत्स्य अपने दोनों साथी को कहता है कि उन्हें जयपुर जाना होगा, वहाँ के सबसे अमीर आदमी अनिल अजमेर को लूटने के लिए। लेकिन उर्वशी का मत्स्य को कहना था कि उसे सबसे पहले अपने चाचा से बदला लेना चाहिए, पर मत्स्य बोलता है कि टाइम आने पर वह अपने चाचा से भी बदला ले लेगा।
अब मत्स्य और उसके साथ ही जयपुर आते हैं और अनिल अजमेर के भाई सुनील अजमेर पर नजर रखते हैं। सुनील का एक रिजॉर्ट था जहाँ से वह अपने सारे धंधे किया करता था। सुनील अजमेर की सबसे बड़ी कमजोरी थी लड़कियां, क्योंकि उसे हर रात एक नई लड़की चाहिए थी और उसका एक आदमी लड़के का इंतजाम किया करता था। मत्स्य अब सुनील पर काफी अच्छे से नजर रखता है और फिर उसका प्लान बनकर तैयार हो जाता है। एक दिन उर्वशी सुनील अजमेर के रिजॉर्ट में आकर ड्रिंक करने लगती है और सुनील भी इतनी खूबसूरत लड़की को देखकर उसके पास आ जाता है, क्योंकि उसकी आदत तो मैंने आपको बताई दी। सुनील उर्वशी से बात करता है, तब उर्वशी बताती है कि वह यहाँ पर अपने बॉयफ्रेंड के साथ आई है, जो कि काम में हमेशा बिजी रहता है और उसे टाइम नहीं दे पाता। तभी उर्वशी का बॉयफ्रेंड मत्स्य भी वहाँ आकर सुनील से मिलता है। सुनील उन दोनों के लिए एक ड्रिंक अरेंज करके वहाँ से चला जाता है। अगले दिन मत्स्य को पता चलता है कि सुनील आज भी एक नई लड़की के साथ रात को मजे करने वाला है और फिर उर्वशी सुनील के मैनेजर का फोन चुपके से ले लेती है, जिसकी वजह से सुनील के पास वह लड़की नहीं पहुंच पाती और उस लड़की को लेकर राजू दूसरे रूम में चला जाता है और उस लड़की को भी लगता है कि राजू ही सुनील है। ये सारी प्लानिंग मत्स्य ने ही की थी। अब सुनील काफी परेशान होता है और बार बार उसके मैनेजर को फोन लगाता है, पर उसका फोन तो मत्स्य के पास था। जिसके बाद सुनील वहाँ से निकलता है, तब मत्स्य और उर्वशी उसे बाहर मिल जाते हैं, जो सुनील को उनके साथ ड्रिंक करने के लिए ऑफर करते हैं और सुनील उर्वशी को मना नहीं कर पाता। अब सुनील मत्स्य और उर्वशी के साथ जाकर काफी ड्रिंक करता है और वहीं पर सो जाता है। अगली सुबह जब सुनील उठता है तो वह देखता है कि मत्स्य और उर्वशी वहाँ पर नहीं थे और बाथटब में काफी सारे पैसे रखे थे। तब सुनील को वहाँ पर एक नोट मिलता है जिसमें लिखा था कि उर्वशी स्विमिंग पूल में उसका इंतजार कर रही है। सुनील अब उर्वशी के पास जाकर मिलता है और वहाँ पर मत्स्य भी था। उर्वशी सुनील को बताती है कि मत्स्य एक बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट बैंकर है। तब वहाँ मत्स्य पेपर में न्यूज पढ़ता है जिसमें लिखा था कि अनिल अजमेर और लोढ़ा नाम के आदमी के बीच जंग चल रही है। हकीकत में उदयपुर नाम की जगह में अनिल अजमेर अपनी बेटी की शादी करवाना चाहता है, पर लोढ़ा ने पहले ही ज्यादा पैसा देकर उस जगह को बुक कर लिया है। लेकिन अनिल अजमेर की बेटी की जिद है कि वह वहीं पर शादी करेगी। सुनील बोलता है कि वह उसकी भतीजी है और वह उसकी विश किसी भी हाल में पूरा करना चाहता है। तब मत्स्य बोलता है कि तुम चिंता मत करो, वह किसी भी हाल में उस जगह को बुक करवा लेगा। यह सुनकर सुनील को मत्स्य पर विश्वास नहीं होता कि वह ये सब कुछ कर भी पाएगा, पर मत्स्य सुनील को बोलता है कि तुम देखते रहो। अब मत्स्य एक प्लान बनाता है और लोढ़ा की बेटी के खाने में पीनट्स मिला देता है, क्योंकि उसे पीनट से एलर्जी थी और पीनट खाने के बाद उसे तीन दिन तक एलर्जी हो जाती है। ये सब होने के बाद लोढ़ा अपनी बेटी की शादी पोस्टपोन करा देता है और सुनील को वह जगह अपनी भतीजी की शादी के लिए मिल जाती है। तब सुनील ये देखकर मत्स्य से काफी इंप्रेस हो जाता है, जिसके बाद मत्स्य सुनील से उसके भाई अनिल अजमेर से मिलवाने के लिए कहता है और फिर सुनील उसे अपने भाई अनिल अजमेर से मिलवाने ले जाता है। अनिल अजमेर काफी एटीट्यूड में रहने वाला आदमी था, जो किसी पर भी इतनी जल्दी विश्वास नहीं करता था। अनिल मत्स्य से उसके बारे में पूछता है, तब मत्स्य बताता है कि मैं एक इन्वेस्टमेंट बैंकर हूँ और मैं लोगों का ब्लैक मनी व्हाइट करता हूँ, इसी कारण से उसके पास इतना सारा पैसा है। तब अनिल मत्स्य को पचास लाख रुपए देकर ब्लैक मनी को व्हाइट में कन्वर्ट करने के लिए कहता है और मत्स्य भी इस बात के लिए मान जाता है। मत्स्य अब सुनील से एक पेंटिंग में साइन करवाकर एक ऑक्शन वाले से मिलकर उस पेंटिंग का ऑक्शन करने के लिए कहता है, पर ऑक्शन वाला बोलता है कि ये पेंटिंग नहीं बिकेगी। जिसके बाद मत्स्य ऑक्शन वाले को ज्यादा कमीशन का लालच देकर उसे मना ही लेता है। अब उस पेंटिंग का ऑक्शन शुरू होता है। तब ऑक्शन में उर्वशी और राजू काफी बड़ी बड़ी बोली लगा रहे थे। तभी वहाँ पर बैठी एक अमीर महिला उर्वशी से काफी जेलस होकर उससे बड़ी बोली लगाती है, जिसके बाद ये पेंटिंग सत्तर लाख रुपए में बिक जाती है और मत्स्य अनिल को पचास लाख रुपए व्हाइट मनी दे देता है। अब अनिल भी मत्स्य से इम्प्रेस हो गया था, पर अनिल को पता था कि मत्स्य उससे इतनी छोटी डील के लिए तो नहीं मिलने आया है। तब मत्स्य बोलता है कि वह जानता है कि अनिल की बेटी की शादी हो रही है और वह शादी में अनिल का काफी सारा ब्लैक मनी व्हाइट करवा सकता है। तब मत्स्य बताता है कि शादी में जो बड़े बड़े गिफ्ट आएंगे उस पर कोई भी टैक्स नहीं लगता, इसलिए मत्स्य अनिल के ब्लैक मनी से काफी महंगे महंगे गिफ्ट खरीद कर फॉरेनर से गिफ्ट करवाएगा, जिससे उन पर इनकम टैक्स वालों को कोई शक भी नहीं होगा। अब ये आइडिया सुनकर अनिल मत्स्य से इम्प्रेस हो जाता है और शादी की सारी अरेंजमेंट मत्स्य को करने के लिए कहता है, जिसके बाद मत्स्य शादी की ज्वेलरी शॉपिंग में लग जाता है। मत्स्य अब चोमू नाम के आदमी से मिलता है, जिसने सूर्य के काम में उसकी मदद करी थी। चोमू का काम था कि उसे रोज रिजॉर्ट की डेकोरेशन के लिए फूल लाने थे और उस पूरी जगह पर नजर रखनी थी। चोमू इस काम के लिए मान जाता है। मत्स्य अब प्लान करता है कि वह शादी के लिए खूब सारी ज्वेलरी खरीदेंगे और फिर ले जाकर अनिल अजमेर को दिखाएंगे, जिसके बाद वह सारी ज्वेलरी को बदल देंगे। अब मत्स्य और उर्वशी काफी सारी ज्वेलरी खरीदते हैं और सब कुछ प्लान के हिसाब से ही करते हैं। इधर राजू भी जयपुर में आए फॉरेनर को शादी में आने के लिए मना लेता है। अगले सीन में एसपी तेजराज को दिखाते हैं, जिसको मत्स्य के बारे में सारी जानकारी पता चल गई थी और यहाँ पर अब ज्वेलरी की शॉपिंग के बाद मत्स्य सारी ज्वेलरी अनिल को दिखाता है और अनिल एक ज्वेलरी से सारी ज्वेलरी चेक भी करवाता है कि वह असली है या नकली। तब सारी ज्वेलरी सही निकलती है। अनिल अब मत्स्य को कहता है कि ये सारी ज्वेलरी दो बार चेक होंगी, एक गिफ्ट पैक होने से पहले और एक गिफ्ट देने के बाद। ये सुनकर उर्वशी तो घबरा जाती है कि वह ज्वेलरी कैसे बदलेंगे, लेकिन मत्स्य उर्वशी को कहता है कि मैं सब कुछ संभाल लूंगा। अब हम देखते हैं कि उर्वशी और मत्स्य के बीच नजदीकियां भी आ रही थी, लेकिन ये बात राजू को पसंद नहीं आती क्योंकि वह उर्वशी को पसंद करता था। अब फाइनली शादी का दिन आता है और सारी तैयारियां हो जाती हैं। आप सब लोग राजू का वेट कर रहे थे क्योंकि राजू सभी फॉरेनर को वहाँ पर लेकर आने वाला था। मत्स्य बार बार राजू को कॉल लगाता है पर राजू फोन नहीं उठा रहा था। तब मत्स्य काफी टेंशन में आ जाता है कि अब आगे क्या होगा। थोड़ी देर बाद राजू मत्स्य का फोन उठा लेता है, जिसके बाद मत्स्य और उर्वशी राजू से मिलने जाते हैं। वो देखते हैं कि वहाँ पर तेज राज था और उसी ने राजू को पकड़ा हुआ था, जिसकी वजह से राजू कॉल नहीं उठा पा रहा था। तेजराज मत्स्य को बोलता है कि आखिर मत्स्य उसके हाथ में लगी गया और फिर तेजराज मत्स्य से पंद्रह करोड़ रुपए की डिमांड करता है और मत्स्य के पास कोई और ऑप्शन नहीं था, इसलिए वो पैसे देने के लिए मान जाता है। आगे तेजराज कहता है कि जब तक मत्स्य उसको पैसा लाकर नहीं देगा तब तक राजू उसी के पास रहेगा। और फिर मत्स्य और उर्वशी सारे फॉरेनर को लेकर शादी में चले जाते हैं। अब फॉरेनर दूल्हा और दुल्हन को गिफ्ट देते हैं और प्लान के मुताबिक यहीं पर ज्वेलरी को बदलना था। राजू को तो तेजराज ने पकड़ लिया था, तो ये काम चोमू को करना पड़ता है, लेकिन चोमू को ये सब करते हुए अनिल अजमेर देख लेता है। तब अनिल जौहरी को सारी ज्वेलरी चेक करने के लिए कहता है और वो सारी ज्वेलरी असली निकलती है। यह सुनकर अनिल काफी खुश होता है, पर उर्वशी ये सब देखकर चौंक जाती है कि उनका ये प्लान भी फेल हो गया। तब मत्स्य उर्वशी को बताता है कि उसने ज्वेलरी को चेक करने वाला केमिकल ही बदल दिया है, इसी कारण से जौहरी को नकली ज्वेलरी के बारे में नहीं पता चल पाया। अब फाइनली मत्स्य का प्लान सक्सेसफुल हो गया था। तभी वहाँ मत्स्य देखता है कि उसका चाचा भी पार्टी में आया है, जो कि अब मिनिस्टर बन चुका है और जल्दी सीएम भी बनने वाला है। मत्स्य के चाचा और अनिल अजमेर की प्लानिंग थी कि वह सभी एमएलए को दो दो करोड़ रुपए देकर उनकी पार्टी बदलवा लेंगे और उसका चाचा सीएम बन जाएगा। ये सब तेजराज को भी पता चल जाता है और वह मत्स्य को बताता है कि कल के बाद वह उसके चाचा का कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगा क्योंकि वह तो सीएम बन जाएगा। पर मत्स्य बोलता है कि कल के लिए अभी काफी टाइम है और तब तक तो वो उसके चाचा को बर्बाद कर देगा। फिर मत्स्य जाकर तेजराज को वह ज्वेलरी देता है जिसको उसने बदल दिया था। ज्वेलरी मिलते ही तेजराज पलट जाता है और मत्स्य और उर्वशी को ही मारने वाला होता है। तभी तेजराज का साथी विनोद तेजराज को ही गोली मार देता है और हमें पता चलता है कि विनोद और मत्स्य पहले ही मिले हुए थे। जब मत्स्य को पता चला कि तेजराज उसके पीछे पड़ा है, तभी मत्स्य ने विनोद को उसकी तरफ कर लिया था। विनोद ने अब तेजराज को भी मार दिया था। तो मत्स्य विनोद को काफी सारे पैसे दे देता है और विनोद भी जानता था कि तेजराज कोई अच्छा इंसान नहीं है, इसी कारण से उसने उसे मार दिया और फिर विनोद अपना पैसा लेकर वहाँ से चला जाता है। अगले सीन में मत्स्य और वह तीनों रिजॉर्ट में आते हैं और काफी खुश होते हैं क्योंकि उनके पास अब करोड़ों रुपए की ज्वेलरी होती है। पर मत्स्य बताता है कि वह सारी ज्वेलरी नकली है और मत्स्य ने अनिल की असली ज्वेलरी बदली नहीं है। यह सुनकर उर्वशी, राजू और चोमू शौक हो जाते हैं क्योंकि उनके पास अब कुछ भी नहीं था और उनकी सारी मेहनत बर्बाद गई। तब मत्स्य बोलता है कि उनके पास फूलों की टोकरी तो है और जब वह फूलों की टोकरी चेक करते हैं तब उन्हें पता चलता है कि उसमें तो खूब सारे पैसे हैं, वो भी पूरे चालीस करोड़ रुपए। अब मत्स्य बताता है कि जब वह अनिल के साथ डील फाइनल करने गया तो उसने अनिल को कॉल पर किसी के साथ बात करते हुए देखा जो कि मत्स्य के चाचा ही थे और उसने सुना कि वह सब एमएलए को खरीद कर पार्टी बदलने की प्लानिंग कर रहा है, जिसके लिए वह बीस एमएलए को दो दो करोड़ रुपए देने वाला है और वह सारे पैसे फूलों की टोकरी में ही शादी में आने वाले थे और सारे एमएलए उसी रिजॉर्ट में रुके थे। तभी मत्स्य ने प्लान बनाया कि ज्वेलरी बदलने से अच्छा फूलों की टोकरी ही बदल दी जाए, इसलिए उन्होंने फूलों की टोकरी बदली और सारे पैसे उनके पास आ गए। अब उर्वशी मत्स्य से पूछती है कि तुम्हें ये सब कुछ कैसे पता चला कि तुम्हारे चाचा ये सब करने वाले हैं। तब वहाँ पर हरिलाल नाम का एक आदमी आता है जो कि मत्स्य के चाचा का पीए था। असलियत में हरिलाल मत्स्य के बचपन का दोस्त था और मत्स्य के कहने पर ही हरिलाल उसके चाचा का पीए बना था और हरिलाल ही था जो मत्स्य के चाचा की सारी खबर उसको देता था। इसके बाद हम देखते हैं कि मत्स्य के चाचा सीएम नहीं बन पाए क्योंकि एमएलए के पास दो करोड़ रुपए नहीं पहुंचे थे और साथ में ही मत्स्य के चाचा को फ्रॉड और रिश्वत के चक्कर में बीस साल की सजा हो जाती है और फाइनली मत्स्य ने अपने चाचा से भी बदला ले लिया था। मत्स्य के पास अब काफी सारा पैसा था और वह इससे काफी खुश था। जिसके बाद मत्स्य को उसकी माँ का फोन आता है और मत्स्य अपनी माँ की आवाज सुनकर काफी खुश होता है, मतलब कि मत्स्य की माँ अभी भी जिंदा है और मत्स्य जल्दी उनसे मिल पाएगा। और ये सीरीज यहीं पर खत्म होती है। दोस्तों, आपको ये सीरीज कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताइएगा और अगला एक्सप्लेनेशन आपको कौन सी वेब सीरीज पर देखना है वो भी हमें कमेंट में बताइएगा। बाकी अगर आपको एक मर्डर मिस्ट्री वेब सीरीज देखनी है तो आप ये वीडियो देख लीजिए।